हेलो जी, कैसे हैं आप सब लोग? बड़े दिनों से मैंने ऐसे बैठ के कोई वीडियो नहीं बनाई क्योंकि मैं घूमता फिरता रहता हूँ, मगर ये वीडियो मैंने एक वादा करा था कि मैं Belgium से अभी मेरा टूर ख़त्म कर कर आया हूँ, तीन चार मुल्क घूम कर आया हूँ। अगर वो वीडियोज़ आप लोगों ने नहीं देखी तो वो ये रही, आप लोग वो वीडियो ज़रूर देख लीजिए। और मैंने उन वीडियोज़ में वादा करा था कि मैं Belgium में, क्योंकि आजकल बहुत ज़्यादा Students आ रहे हैं फ्रॉम इंडिया एंड pakistan और वहाँ का वीज़ा रेशो बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा चल रहा है, तो मैं वहाँ के बारे में स्टूडेंट वीज़ास की इन्फॉर्मेशन डालूंगा कि वहाँ का प्रोसेस क्या है, कितनी बैंक स्टेटमेंट्स चाहिए होती हैं, ब्लॉक अकाउंट खुलवाना होता है या नहीं, कोर्सेज़ क्या क्या अवेलेबल हैं और टोटल कॉस्ट कितनी आ जाती है। तो भाई Belgium में साल में सिर्फ एक सेशन होता है इटली की तरह, जो कि जिसके एडमिशन्स तकरीबन नवंबर दिसंबर से खुलते हैं और अप्रैल मई तक चलते रहते हैं और क्लासेस शुरू होती हैं सितंबर में, जो कि जैसा इटली का होता है। साल में होता एक सेशन है, दो सेशन नहीं होते जर्मनी की तरह। दूसरी बात यह है कि Belgium में आप पढ़ाई के लिए बहुत सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं और ज़्यादातर इंग्लिश टॉट प्रोग्राम्स हैं। इंग्लिश में बहुत ज़्यादा कोर्सेज अवेलेबल हैं। आप ट्वेल्थ के बाद आपको कोई फाउंडेशन ईयर नहीं करना पड़ता। अगर आप बैचलर्स करने के लिए जा रहे हो तो आपको कोई फाउंडेशन ईयर नहीं करना है, आपने कोई लैंग्वेज नहीं सीखनी है, आपने बस वहाँ अप्लाई करना है और आपको लैंग्वेज में और वहाँ आपको डायरेक्ट बैचलर्स में एडमिशन मिल जाएगा डिपेंडिंग ऑन द कोर्स. और मास्टर्स वाले बच्चों के लिए भी सेम है कि अपने बैचलर्स के बाद आपने वहाँ अपनी सी जी पी के हिसाब से यूनिवर्सिटीज़ ढूंढनी है और अप्लाई करना शुरू करना है। और इसके अलावा रिक्वायरमेंट्स में आइल्ट्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपकी परसेंटेज इंटर की या आपकी सी जी पी ए बहुत ज़्यादा मैटर नहीं करती क्योंकि हर टीयर की वहाँ पर यूनिवर्सिटीज़ हैं, मगर आइल्ट्स हर हाल में आपका होना ज़रूरी है। मैंने ऐसे भी बच्चे से मिला हूँ जिसकी फिफ्टी परसेंटेज पे इंटर में वीज़ा लग गया था Belgium का, Belgium के अंदर ही। और मैं ऐसे बच्चों से भी मिला हूँ जिनका two point three four five C G P A पे भी वीज़े लग गए थे, मगर आइल्ट्स का किसी के बगैर नहीं लगता। सिक्स बैंड्स मिनिमम आइल्ट्स की रिक्वायरमेंट है जर्मनी में, Belgium में, सॉरी। अगर आपके पास Belgium में आइल्ट्स नहीं है तो फिर आप प्रोसेस नहीं शुरू कर सकते, कोई यूनिवर्सिटी आपको एडमिशन नहीं देगी। प्रोसेस शुरू करने से पहले आपके पास आइल्ट्स होना ज़रूरी है। जहाँ तक ये फाइनेंसेस की बात रही, फाइनेंसेस में Belgium में ब्लॉक अकाउंट भी होता है और यूनिवर्सिटी की फ़ीस भी होती हैं। इस हिसाब से Belgium थोड़ा एक्सपेंसिव है, मगर वहाँ का वीज़ा रेशो हंड्रेड परसेंट है आजकल, अभी के हिसाब से आज की डेट पे जब भी आप लोग ये वीडियो देख रहे हैं, वीज़ा रेशो वहाँ का हंड्रेड परसेंट। अगर मैं दस बच्चों से मिला हूँ और हमने दस बच्चों का प्रोसेस करवाया कि तो दस के दस का वीज़ा लग रहा है, तो अभी तक का हंड्रेड परसेंट वीज़ा रेशो चल रहा है, अनलेस कि आप कोई फोर्ज डॉक्यूमेंट लेकर चले जाओ या आपने कोई बदतमीज़ी कर दी वहाँ पे, क्योंकि वहाँ ब्लॉक अकाउंट खुलता है। Block account university to university vary करता है। जर्मनी की तरह ब्लॉक अकाउंट वहाँ पर गवर्नमेंट नहीं खुलवाती है, यूनिवर्सिटीज़ खुलवाती हैं। तो ब्लॉक अकाउंट वहाँ वेरी करता है, किसी यूनिवर्सिटी का साढ़े नौ हज़ार यूरो होगा और किसी यूनिवर्सिटी का बारह हज़ार यूरो होगा। तो ये साढ़े नौ हज़ार यूरो से लेकर बारह हज़ार यूरो तक के ब्रैकेट में ब्लॉक अकाउंट एनुअल खुलता है। बैचलर्स वालों के लिए भी और मास्टर्स वालों के लिए भी, ये सबको खुलवाना होता है, किसी को इस पर कोई छूट नहीं है। और इसके अलावा कोई यूनिवर्सिटीज़ में साढ़े नौ सौ यूरो फीस होती हैं और कोई यूनिवर्सिटी में नौ हज़ार यूरो फ़ी भी होती है। मतलब ऐसी ऐसी यूनिवर्सिटीज़ हैं Belgium में जिनकी नौ सौ, साढ़े नौ सौ यूरो फीस हैं साल भर की, जो कि ना होने के बराबर है। मतलब अगर आप जर्मनी में भी पढ़ने जाते हो तो तीन, साढ़े तीन सौ यूरो साल में आपको कंट्रीब्यूशन चार्जेस देने पड़ते हैं। अगर आप इटली में भी, जो तमाम फ्री कंट्रीज़ हैं, फ्री एजुकेशन कंट्रीज़ हैं, उनमें बहुत कम फीस होती हैं। तो वैसे ही अगर आपका साढ़े नौ सौ यूरो वाली यूनिवर्सिटी में एडमिशन हो गया, जो कि मुझे नाम नहीं पता, अगर मुझे नाम पता होगा तो मैं आप लोगों को बता दूंगा इन द अपकमिंग वीडियोस। आपका साढ़े नौ सौ वाली यूनिवर्सिटी में एडमिशन हो गया तो आपके लिए बचत है, आप ऐसे पढ़ोगे जैसे फ्री यूनिवर्सिटी है। और ये जो ब्लॉक अकाउंट है, आपको सिर्फ ब्लॉक अकाउंट खुलवाना पड़ेगा और वो ब्लॉक अकाउंट सिर्फ आपको फर्स्ट ईयर के लिए खुलवाना पड़ता है। अगर आप बैचलर्स करने के लिए जा रहे हो तो पहले साल के लिए खुलवाना है, और अगर आप मास्टर्स करने के लिए जा रहे हो तो भी पहले साल के लिए खुलवाना है। और कुछ यूनिवर्सिटीज़ की फ़ीस तकरीबन नौ नौ हज़ार यूरो तक भी हैं, मगर it depends on the course. मतलब अगर आपने कोई सिंपल कोर्सेज पढ़ने हैं, बिजनेस के कोर्सेज पढ़ने हैं या आ, कोई कंप्यूटर साइंस रिलेटेड कोर्सेज पढ़ना है, तो उसके लिए काफ़ी ज़्यादा सस्ती यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनकी मैंने अभी फ़ीस बताया साढ़े नौ सौ हज़ार यूरो फ़ीस है साल की। मगर अगर आपने इंजीनियरिंग या मेडिकल रिलेटेड फील्ड्स में जाना है, क्योंकि वहाँ नर्सिंग की भी फील्ड्स हैं और वहाँ फार्मास्यूटिकल के भी प्रोग्राम्स हैं और वहाँ डिज़ाइन इंजीनियरिंग के भी हैं, न्यूट्रिशन के भी हैं, बहुत सारे वहाँ पे डिफरेंट इंग्लिश टॉट प्रोग्राम्स हैं, तो उनकी फ़ीसें बहुत ज़्यादा हैं, उनकी नौ नौ हज़ार यूरो तक भी फ़ीस हैं और वो आपको हर साल पे करनी पड़ेंगी। मगर से ऑन दी अदर हैंड वहाँ पे मैं अभी होकर आया हूँ तो वहाँ जॉब्स का इतना कोई ऑफ सीन नहीं है, पार्ट टाइम जॉब्स आसानी से मिल जाती हैं और आप वहाँ इतना कमा भी लेते हो कि आप अपनी फ़ीस ऑलमोस्ट निकाल लोगे साल की और अपना ख़र्चा भी आराम से चला लोगे। अच्छा, पहले Belgium में होता ये था कि आपने पढ़ाई करी तो आपको वापस pakistan जाना पड़ता था, मगर अब Belgium में ऐसा होता है कि जब आप पढ़ाई कर लोगे तो आपको वहाँ पे वर्क वीज़ास भी मिलेंगे, जॉब हंटिंग वीज़ास मिलेंगे। आप ड्यूरिंग योर डिग्री या after your degree job hunting visas ले सकते हो और जॉब्स ढूंढ सकते हो। अगर आपको कोई प्रोफेशनल जॉब मिल गई तो आप Belgium में सेटल होने के लिए भी एलिजिबल हो जाते हो और आपको वहाँ पीआर वगैरह भी मिल जाती है। उसके बारे में हम कभी और बात करेंगे। और इसके अलावा आप लोग किसी और कंट्री में भी मूव कर सकते हो और बहुत सारे लोगों का ड्रीम होता है कि उन्हें जर्मनी जाना है, इन दी एंड गोल जर्मनी है, तो आप लोग पढ़ाई करने के बाद मोस्ट सर्टनली जर्मनी में भी जॉब ढूंढ सकते हो और जर्मनी में भी जा सकते हो। तो सेटलमेंट के भी बहुत अच्छे ऑप्शंस हैं। अच्छा जी, मैंने रिक्वायरमेंट्स का भी बता दिया, फाइनेंसेस का भी बता दिया, सेशंस का भी बता दिया कि साल में कितने होते हैं, उनकी रिक्वायरमेंट्स का भी बता दिया और प्रोसेस का भी स्लाइटली बता दिया है। इन सब की मैं एलैबोरेटेड वीडियोस बना दूंगा, अगर आप लोग चाहें आप लोग कमेंट्स में लिख सकते हैं उनके बारे में, मगर मैं इनके बारे में ऑल जल्दी वीडियोस भी बना दूंगा और एलेबोरेटेड कि आप लोगों को ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ आए। मगर अब फाइनल टॉपिक रह गया है कि वहाँ का वीज़े का क्या हिसाब किताब है, वीज़ा कैसे लगता है, कैसे अप्लाई होता है, वीज़ा इंटरव्यू होता है वो कैसा होता है। तो भाई Belgium की एम्बेसी है pakistan में, इस्लामाबाद में एम्बेसी है, आप लोग वहाँ जाके वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं। और इस time to this date Belgium का कोई वीज़ा इंटरव्यू नहीं होता। वो ऑन पेपर एक वीज़ा इंटरव्यू लेते हैं, आपने ऑन पेपर एक सवाल लिखे हुए होते हैं, जैसे टर्की के हमारे जितने भी स्टूडेंट जाते हैं उन्हें भी पेपर पे कुछ सवाल लिखे कि क्यों जाना चाहते हो Belgium, क्या करोगे वहाँ पे, कौन सा कोर्स पढ़ रहे हो, कितनी फ़ीस है, कौन फाइनेंसेस दे रहा है, वो सारे सवालों के आपको जवाब देने होते हैं। वो आप पेपर पे लिख कर आ जाते हो और वहाँ अपनी पूरी फाइल जमा करवा देते हो। इसकी मैं एक एक्सटेंसिव वीडियो बना दूंगा। और फिर आपका within ten to fourteen days visa लगकर आ जाता है। ये सिंपल प्रोसेस था Belgium का। मैंने जल्दी से आपको समझाने की कोशिश करी है कि Belgium का क्या क्या प्रोसेस है और कैसे कैसे चल रहा है कि और क्योंकि अभी सेशन भी ख़त्म होने वाला है Belgium का, अभी अप्रैल चल रहा है तो मई में ऑलमोस्ट सारी यूनिवर्सिटीज़ के एडमिशन्स क्लोज हो जाएंगे और फिर सितंबर में वहाँ की क्लासेस हो जाएंगी। जून तक भी कुछ कुछ यूनिवर्सिटीज़ के एडमिशन्स रहते हैं और फिर अगले साल नवंबर में उनका सेशन खुलेगा। तो भाई अगर आप लोगों के पास इस प्रोसेस से रिलेटेड कोई और सवाल आते हैं तो you can put them down in the comment sections below. अगली वीडियो में मैं उनका जवाब देने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। और you guys can always contact me on Facebook, Instagram या कैलेंडली पे आप लोग हमेशा मेरी क्लास बुक कर सकते हैं। अगर अभी तक आप लोग ये वीडियो देख रहे हैं तो please consider liking and subscribing the video and the channel, क्योंकि उससे मुझे काफ़ी सपोर्ट मिलेगा और आप लोगों को काफ़ी नॉलेज। तो फिर I suppose आज के लिए इतना ही, फिर कल मिलते हैं ना। Peace out.